नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, जैसा कि आपको अवगत है, पिछले साल 15 sevarat prashikshan शुरू किए गए थे। सबसे पहले ये प्रशिक्षण एमटी को करने थे, उसके बाद दो से तीन बार इन प्रशिक्षण की डेट बढ़ाई गई। अब नए आदेश के अनुसार ये sevarat prashikshan सभी शिक्षकों को करने हैं। इन प्रशिक्षण को पूरा करने की अंतिम तिथि 31/12/2021 डिसाइड की गई है। आज की इस वीडियो में हम सेवारत कला और संगीत प्रशिक्षण के भाग एक शिक्षा के रंग कला के संग की आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। इसकी आकलन की प्रश्नोत्तरी दो पार्ट में दी गई है, पार्ट वन कला की समझ और पार्ट टू कला समेकित शिक्षण। इन सभी की आकलन की प्रश्नोत्तरी आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो साथियों, सेवारत कला एवं संगीत प्रशिक्षण को शुरू करने के लिए इस प्रशिक्षण का लिंक भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जैसे ही सेवारत कला और संगीत प्रशिक्षण के लिंक पे आप टच करेंगे तो आपका ये प्रशिक्षण स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आप प्रशिक्षण को स्टार्ट करेंगे तो इस प्रशिक्षण में कुल 11 भाग दिए गए हैं। आज की इस वीडियो में हम भाग एक शिक्षा के रंग चित्रकला के संग की आकलन की प्रश्नोत्तरी, जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो इसकी आकलन की प्रश्नोत्तरी दो पार्ट में दी गई है। पहली है कला की समझ और दूसरी आपकी कला समेकित शिक्षा। तो सबसे पहले हम कला की समझ की समझ पे क्लिक करते हैं तो इसकी प्रश्नोत्तरी हमारे सामने आ जाती है। ये हमारा भाग एक है, आर्ट एवोल्यूशन पार्ट वन कला की समझ। तो पहला प्रश्न हमारे सामने है, कला तथा शिल्प सहायक होते हैं। चार ऑप्शन दिए गए हैं, बच्चों को वाक पटुता बनाने में, बच्चों के शारीरिक विकास में, बच्चों में नेतृत्व क्षमता बढ़ाने में, बच्चों की सृजनात्मकता तथा आत्मविश्वास विकसित करने में। तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। दूसरा प्रश्न हमारे सामने है, लोग कला तथा शिल्प को एक ही क्यों मान लेते हैं? क्योंकि चार ऑप्शन दिए गए हैं, दोनों में नई चीजें बनाई जाती हैं इसलिए, दोनों में कल्पना का प्रयोग होता है इसलिए, दोनों में पुरानी चीजें सुंदर बनाई जाती हैं इसलिए, दोनों में लोग हाथों से कलात्मक चीजें बनाते हैं इसलिए। तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही होगा, इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आदिम मनुष्य द्वारा शिला पर चित्र क्यों बनाए गए होंगे?
चार ऑप्शन है, समय व्यतीत करने के लिए, मनोरंजन के लिए, सजावट के लिए और भावों की अभिव्यक्ति के लिए। तो फोर्थ ऑप्शन हमारा सही होगा, भावों की अभिव्यक्ति के लिए। इस पर हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, बाघ गुफाएं क्यों प्रसिद्ध हैं? चित्रकला के लिए, नृत्य कला के लिए, वाद्य कला के लिए या मूर्ति कला के लिए? तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही होगा, मूर्ति कला के लिए। इस पे हम क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, मधुबनी लोक कला किस राज्य से संबंधित है? बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या महाराष्ट्र? तो मधुबनी बिहार से संबंधित है, बिहार पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, मंडाना किस राज्य से संबंधित है? बिहार, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या महाराष्ट्र? तो इसमें हम राजस्थान पे क्लिक करेंगे क्योंकि मंडाना राजस्थान से संबंधित है और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, अल्पना किस क्षेत्र की लोक कला शैली है? पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या पश्चिम बंगाल? तो इसमें हम पश्चिम बंगाल पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, राजा रवि वर्मा क्यों प्रसिद्धि मिली है? चित्रकला के लिए, शिल्पकला के लिए, नृत्य कला के लिए या ललित कला के लिए? तो इसमें हम चित्रकला पे क्लिक करेंगे और एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। इस तरह से हमने टोटल आठ क्वेश्चन किए। क्वेश्चन आंसर भी हमारे आठ थे, क्वेश्चन इसके पर जीरो थी। हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही हम सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो हमारा स्कोर एट आउट ऑफ एट हो जाता है। उसके बाद हम पार्ट टू की आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। इससे हम पार्ट टू पर यहीं से क्लिक कर देते हैं। देखिए यहां से हम पार्ट वन थे, इससे हम बैक जाएंगे तो हमारी पार्ट टू यहां पर आ जाएगी। पार्ट टू पे हम क्लिक करते हैं तो पार्ट टू की प्रश्नोत्तरी भाग एक के पार्ट टू की हमारे सामने है। रिले रेस ओब्लिक आउटडोर गेमों में प्रतिभाग करना संबंधित है अंतर्वैयक्तिक प्रतिभा से, अंतर्वैयक्तिक प्रतिभा, प्रतिभा से, दैहिक इंद्रियगत प्रतिभा से या प्राकृतिक प्रतिभा से। तो इसमें हमारा सही आंसर होगा दैहिक इंद्रियगत प्रतिभा से। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, राकेश जी अपनी कक्षा में बच्चों को मोतियों में धागा डालने का कार्य करवा रहे हैं। मोतियों में धागा डालने का कार्य बच्चों में चार ऑप्शन दिए गए हैं। हाथ से आंख का समन्वय स्थापित करता है, गत्यात्मक कौशल का विकास करता है, बच्चों को रचनात्मक बनाता है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा हाथ से आंख का समन्वय स्थापित करता है। इस पे क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आपको अपनी कक्षा में बच्चों की तार्किक बुद्धि क्षमता का विकास करना है, इसके लिए आप इनमें से कौन सी गतिविधि कराएंगे? पहेलियां जोड़ना, पैटर्न की पहचान, स्वतंत्र रूप से किताब पढ़ना या निबंध लेखन। तो हमारा सही आंसर होगा पैटर्न की पहचान। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, विनोद जी बच्चों को उनकी घर की भाषा में कहानी सुनाने का कार्य कर रहे हैं। आपके अनुसार विनोद जी बच्चों की किस प्रतिभा पर कार्य कर रहे हैं? अंतर्वैयक्तिक प्रतिभा, तार्किक प्रतिभा, शाब्दिक प्रतिभा या सांगीतिक। तो इसमें आपका सही आंसर शाब्दिक होगा। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, बहुप्रतिभा सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति की सीमित बुद्धि होती है। प्रत्येक व्यक्ति में दो या अधिक प्रधान प्रतिभाएं हो सकती हैं। विद्यालय में सिर्फ दो प्रकार की प्रतिभाओं का प्रयोग हो सकता है, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर होगा प्रत्येक व्यक्ति में दो या अधिक प्रधान प्रतिभाएं हो सकती हैं। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आंगनबाड़ी में पढ़ाने वाली कौशल्या जी बच्चों से चित्र बनवाने का कार्य कर रही हैं। कौशल्या जी बच्चों से यह कार्य क्यों करवा रही होंगी? चार ऑप्शन दिए गए हैं, तर्क करने के लिए, भावनाओं की अभिव्यक्ति, संवाद और रचनात्मकता बढ़ाने के लिए, समृद्ध विरासत और सांस्कृतिक विविधता के बारे में बताने के लिए, अन्वेषण करने के लिए। तो हमारा सही आंसर होगा भावनाओं की अभिव्यक्ति, संवाद और रचनात्मक बढ़ाने के लिए। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, कला समेकित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। क्या उद्देश्य है? मन की अभिव्यक्ति, संवेदी भावों की अभिव्यक्ति, कला के माध्यम से अमूर्त अवधारणाओं की जानकारी देना। तो हमारा सही आंसर यही होगा, उपरोक्त सभी, कला के माध्यम से अमूर्त अवधारणाओं की जानकारी देना। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, आपको अपनी कक्षा के बच्चों को प्रदर्शन कला की एक प्रतियोगिता में प्रतिभाग हेतु करने के लिए तैयार करना है। उस प्रतियोगिता में आप निम्नलिखित में से कला के किस क्षेत्र में बच्चों को तैयार करने पर कार्य करेंगे? संगीत, चित्रकला, क्ले मॉडलिंग या शिल्पकला। तो इसमें हमारा आंसर होगा संगीत। संगीत पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, किरण जी अपनी कक्षा में बच्चों को मुखौटा बनाना सिखा रही हैं। मुखौटे बनाने का यह कार्य श्रव्य कला, प्रदर्शन कला, दृश्य कला या सज्जा कला है। तो इसमें हम दृश्य कला पर क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, कला समेकित शिक्षण के माध्यम से सीखने सिखाने की प्रक्रिया। चार ऑप्शन दिए गए हैं, बहुत समय लेती है, रचनात्मक विचारों को उत्पन्न करती है, उबाऊ होती है या जटिल होती है। तो इसमें सही आंसर होगा रचनात्मक विचारों को उत्पन्न करती है। इस पे हम क्लिक करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ेंगे। इस तरह से इसके पार्ट टू में हमने टेन क्वेश्चन किए, क्वेश्चन आंसर भी हमारे टेन थे, क्वेश्चन स्क्रिप्ट जीरो थी। हम सबमिट करते हैं, जैसे ही हम सबमिट करते हैं तो हमारा स्कोर टेन आउट ऑफ टेन हो जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम कला के पार्ट सेकंड बोलते चित्र की आकलन की प्रश्नोत्तरी को लेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।